हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे mesh analysis. तो mesh analysis जानने से पहले हमें loop and mesh के बारे में पता होना चाहिए। तो देखते हैं loop क्या होता है। Loop का same starting and termination point होता है। लाइक जब हम पॉइंट ए से स्टार्ट करेंगे तो point A, B, C, D, E, F and again A, this is a loop. Okay, क्या हो गया? A, B, C, D, E, F and A. It has same starting and same termination point. ये एक loop हो गया। सेकेंड loop क्या हो गया? अगर हम मूव करते A, B, E, F, A, ये एक loop हो गया। A, B, E, F, A. Third B, C, D, E again B, ये एक loop हो गया। B, C, D, E and again B. सब में हम देख रहे हैं starting and termination point same है, तो this three are loop. Now loop superset होता है मेसेस का, मतलब एक loop के अंदर बहुत सारे मेसेस हो सकते हैं, लेकिन एक mesh के अंदर कोई भी loop नहीं हो सकता है। तो अब देखते हैं mesh के बारे में। Like A, B, C, D, E, F assume कर लिए। नाउ हमारा एक mesh A, B, E, F, A है, A, B, E, F and A. दूसरा loop है, दूसरा mesh है B, C, D, E and B, B, C, D, E and B. तो ये इस सर्किट में हमारा सिर्फ यही दो mesh है। A, B, C, D, E, F, A loop है। एक loop के अंदर mesh हो सकता है, लेकिन mesh के अंदर कोई भी loop फॉर्म नहीं करता है। नाउ अब चलते हैं mesh analysis क्या होता है। तो इसको हमने थ्री स्टेप्स में डिवाइड किया है। Mesh analysis के लिए सबसे पहले आइडेंटिफाई करना कितने नंबर ऑफ मेसेस है। रिमेंबर कितने नंबर ऑफ मेसेस है, not loop. Okay, now her mesh में एक mesh करंट एज्यूम करना है। लाइक like, अगर हम इसमें देखें तो इसमें कितने मेसेस हैं, एक ये mesh है, एक ये mesh है। हर mesh में एक mesh करंट एज्यूम करना है। तो यहाँ I one mesh current assume कर लिया, यहाँ I two mesh current assume कर लिया। और स्टेप थ्री है हमें K V L and Ohm's law की मदद से एक इक्वेशन फॉर्म करना है एंड दस हम लोग mesh current I one and I two find out करेंगे।
Mesh analysis पे एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। कंसिडर करते हैं ये हमारा loop वन है एंड ये हमारा वन एंड ये हमारा loop टू है। हाँ, यहाँ एक चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ मैंने करंट I one assume किया है, आई टू एज्यूम किया है। करंट का डायरेक्शन ये हम पे डिपेंड करता है, हम क्लॉकवाइज ले रहे हैं और एंटी क्लॉकवाइज ले रहे हैं। अगर हमारा I one का वैल्यू नेगेटिव आता है, it means हमने जो डायरेक्शन एज्यूम किया है, हेयर हमने क्लॉकवाइज डायरेक्शन एज्यूम किया है, ये हमारा रॉन्ग है। It means हमारा ओरिजिनल डायरेक्शन करंट का mesh में एंटी क्लॉकवाइज होना चाहिए। तो चलिए सॉल्व करके देखते हैं इसमें हमारा क्या आता है I one and I two की वैल्यू। नाउ हमारा पहला स्टेप क्या है, के वी एल लगाते हैं। तो के वी एल लगाते हैं mesh वन में। इससे पहले एक चीज़ और, अगर रेजिस्टेंस है किसी सर्किट में एंड करंट इधर से इंटर कर रहा है तो फर्स्ट पोर्शन हमारा पॉजिटिव होता है एंड सेकंड एंड हमारा नेगेटिव होता है रेजिस्टेंस का। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। नाउ के वी एल लगाएंगे, जब हम इधर जा रहे हैं mesh वन में तो क्या होगा, प्लस से निकल रहे हैं, के वी एल याद कीजिए प्लस फिफ्टीन हो जाएगा। जब हम इधर जा रहे हैं तो first portion positive and second one is negative, negative से निकल रहे हैं तो माइनस फाइव एंड हमने mesh में अज्यूम कर रखा है I one current inter हो रहा है तो I one. Now जब इस डायरेक्शन में जाएंगे तो first portion positive and second is negative, तो नेगेटिव से निकल रहे हैं टेन टेन। अब यहाँ हमारा दो करंट है, नीचे की ओर I one है एंड ऊपर की ओर आई टू जा रहा है सेकंड वाले mesh से। तो सिंस हमने डायरेक्शन एज्यूम किया है रेजिस्टेंस के अक्रॉस I one का, इसलिए हमने एज्यूम करके रखा है I one is greater than I two, it means I one में से आई टू माइनस होगा, I one minus I two. Now और नीचे चले तो माइनस से निकल रहे हैं तो minus ten volt is equals to zero. जब इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे हमें क्या मिलेगा, fifteen minus ten five minus fifteen I one plus ten I two is equals to zero. इसको सॉल्व करने पे हमें क्या मिलेगा, three I one minus two I two is equals to one. ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन हो गया। सिमिलरली के वी एल mesh टू में लगा।
जब ऊपर की ओर जाएंगे तो प्लस टेन, देन इधर से निकल रहे हैं प्लस टेन। हमने अज्यूम किया था प्रीवियसली कि I one is greater than I two, so I one is greater than I two, I one minus I two. इधर जाएंगे तो first section plus and second minus, then minus six, six minus से निकल रहे हैं तो minus six I two. Similarly plus minus minus four I two is equals to zero. इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, ten minus ten I two plus ten I one minus six I two minus four I two is equals to zero. Ten plus ten I one minus twenty I two is equals to zero. So यहाँ कैंसिल आउट करेंगे one times one times two, तो हमारा क्या इक्वेशन फॉर्म होगा, I one minus two I two is equals to minus one. ये इक्वेशन नंबर टू है। इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू को सॉल्व करते हैं, क्या होगा, इक्वेशन वन है three I one minus two I two is equals to one and equation two है I one minus two I two is equals to minus one. Equation one से इक्वेशन टू माइनस करते हैं, वन माइनस टू, तो क्या होगा, ये कैंसिल आउट हो गया, two I one is equals to two, it means I one is equals to one ampere. एक आंसर फाइंड आउट हो गया mesh वन का। mesh टू का आई टू निकालना है, तो इक्वेशन टू से हमें क्या मिलेगा, two I two is equals to I one plus one. यहाँ डायरेक्टली मैंने लिख दिया, टू आई टू को उधर ले गए, two I two is equals to I one plus one. I one की वैल्यू वन है, one plus one two I two is equals to two and answer is I two की भी वैल्यू वन है एंड I one की भी वैल्यू वन है। नाउ supermesh देखते हैं। supermesh क्या होता है, if a current source is common between two meshes, दो mesh के बीच में अगर कोई करंट सोर्स कॉमन हो, करंट सोर्स में भी डिपेंडेंट हो सकता है और इंडिपेंडेंट हो सकता है, तो वो एक supermesh फॉर्म करता है। लाइक like, यहाँ दो mesh है, this one and this one, इसके बीच एक करंट सोर्स कॉमन है। करंट सोर्स के साथ कोई भी एलिमेंट लगा हो सकता है, यहाँ रजिस्टर लगा है, तो ये एक supermesh फॉर्म करेगा।
Okay, supermesh का क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे by avoiding current source and any element connected with it. Like यहाँ हमारा supermesh है एंड इसके साथ टू ओम का एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, तो इस सेक्शन को अवॉइड करके हम लोग supermesh का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले केवीएल लगाते हैं supermesh में। ये हमारा mesh वन है, ये mesh टू है। ओके, तो supermesh के केस में क्या होता है, हमारा ये दोनों mesh फॉर्म करके एक सिंगल mesh बनाता है। सिंस हम लोग ये बीच वाले सेक्शन को, supermesh वाले सेक्शन को अवॉइड कर रहे हैं, supermesh के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का यही एक तरीका है, KVL in supermesh. Supermesh. तो supermesh में जब केवीएल लगाएंगे, यहाँ इस loop में हमारा I one flow कर रहा है। Okay, let me clear one thing more. इस loop में हमारा I one current flow कर रहा है, इस loop में I to current flow कर रहा है। उसके अकॉर्डिंग इस सेक्शन में I one current जाएगा और इस सेक्शन में आई टू करंट जाएगा। ओके, यहाँ I one जा रहा है और यहाँ आई टू जा रहा है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ I one जा रहा है एंड यहाँ आई टू जा रहा है। तो जब केवीएल लगाएंगे तो ऊपर की ओर गए, क्या हुआ, प्लस ट्वेंटी, इधर गए first section plus second section minus, minus की ओर से निकल रहे हैं तो माइनस सिक्स I one, इधर गए first section plus second section minus, minus की ओर से निकल रहे हैं तो क्या होगा, minus ten I two, since इस सेक्शन में आई टू करंट फ्लो हो रहा है। सिमिलरली जब नीचे की ओर गए तो यहाँ प्लस फॉर्म किया, यहाँ माइनस फॉर्म किया, माइनस से निकल रहे हैं तो minus four I two is equals to zero. Now इसको सॉल्व करने पे हमें क्या मिलेगा, minus six I one minus fourteen I two is equals to minus twenty. Okay, now इसको कैंसिल आउट करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा एंड टू टेन जा, तो minus three I one minus seven I two is equals to minus ten. It means three I one plus seven I two is equals to ten.
यहाँ से हमें एक इक्वेशन मिल गया, इक्वेशन नंबर वन। नाउ अब हम लोग इस नोड पे जहाँ पे supermesh फॉर्म कर रहा था, दिस वेरी नोड, इस नोड पे हम लोग मान लेते हैं नोड ए है, इस नोड पे केसीएल लगाएंगे, केसीएल एट नोड ए। यहाँ पे केसीएल लगाएं तो इनकमिंग करंट हमारा क्या है, I one and six ampere, six ampere इधर से इनकमिंग है and I one, and outgoing क्या है, आई टू। तो एक इक्वेशन हमारा हो गया I one minus I two is equals to minus six, ये equation number two. Now equation one and equation two को सॉल्व करते हैं तो हमें क्या मिलेगा। इक्वेशन वन क्या था, three I one plus seven I two is equals to ten, and equation two हमारे यहाँ है तो इक्वेशन टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्या हो जाएगा, three I one minus three I two is equals to minus eighteen, minus plus minus, equation one से इक्वेशन टू को माइनस कर रहे हैं इंटू थ्री, तो ये कैंसिल आउट हो गया, ten I two is equals to कितना हुआ, twenty eight. It means I two is equals to two point eight ampere. इसको पुट करते हैं एंड I one की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। I one is equals to equation two से क्या हो जाएगा, आई टू माइनस सिक्स। यहाँ से आई टू इधर ले गए right side, then is equals to I two की value two point eight minus six, it means I one की वैल्यू हमें क्या मिल गई, minus three point two ampere. यहाँ हम देख सकते हैं आंसर हमारा माइनस में आया, इट मीन्स क्या हमने करंट का डायरेक्शन क्लॉकवाइज एज्यूम किया है आई टू सेक्शन में, मीन्स ये हमारा रॉन्ग एजम्पशन है। करंट का डायरेक्शन क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा। अगर हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन एज्यूम करते हैं तो हमारा आंसर सही आता।